आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हिंदी का Lesson Plan, जो कि हमारा रहेगा क्लास सेवेंथ के लिए। जैसे कि आप लोगों की एस स्टार्ट होने वाली है, सो I thought कि मैं आपके साथ कुछ हिंदी के अच्छे Lesson Plan शेयर कर दूँ लेटेस्ट फॉर्मेट में, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। आप मेरे Lesson Plan वीडियो से हेल्प लेके इसके अंदर अपने खुद के आइडिया, स्ट्रैटेजीज़ को भी इंक्लूड कर सकते हैं और इस Lesson Plan को एक नया लुक दे सकते हैं। सो, मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा Lesson Plan पसंद आएगा। If yes, do like this video. Channel अगर पसंद आए, वीडियोस अगर आपके लिए हेल्पफुल हैं, तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरीके के और भी बहुत सारे Lesson Plans प्लस आपके असाइनमेंट फाइल्स सभी मेरे एक ही चैनल पर मैं आपको प्रोवाइड कराती हूँ। सो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो जब आप Lesson Plan बनाते हैं तो आपकी फ़ाइल का जो पेज है उसके सेंटर में आपको इस तरीके से पाठ योजना लिखेंगे और आप उसको सीरियल नंबर डालेंगे। जो भी आपके फ़ाइल में सीरियल नंबर चल रहा है उसके अकॉर्डिंग आप उसको क्रम संख्या देंगे। जैसे कि ये मेरा सेकंड Lesson Plan है हिंदी का, तो इसीलिए मैंने पाठ योजना दो लिखा है। उसके बाद लेफ़्ट साइड में आप लिखेंगे छात्र अध्यापिका का नाम, जहाँ पे आपका नेम आएगा, विषय में रहेगा हिंदी और उप विषय बोले या फिर प्रकरण बोले हमारा है कठपुतली। बहुत ही प्यारी सी कविता है, आपने भी पढ़ी होगी और मुझे लगता है कि आपको याद भी होगी। अगर नहीं है तो इस वीडियो के एंड तक आपको ये कविता पक्का याद आ जाएगी। ओके, तो राइट साइड में हम लिखते हैं कक्षा सेवेंथ, अवधि रहेगी हमारी तीस मिनट और दिनांक का कॉलम हम खाली रखेंगे, क्योंकि जब आप ये Lesson Plan डिलीवर करने जाएंगे उस दिन आप डेट वहीं एट द टाइम पे आप लिखेंगे। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। इसके बाद आपकी मेन हेडिंग जो होगी वो होगी विशिष्ट उद्देश्य। अब आप में से बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि सामान्य उद्देश्य तो आपने लिखे ही नहीं, तो सामान्य उद्देश्य हम बार-बार रिपीट नहीं करते हैं। हम या तो हमारे Lesson Plan एक, जो हमारा फर्स्ट Lesson Plan है उसमें हम लिख देंगे, या फिर Lesson Plan फाइल का जो फर्स्ट पेज होगा उस पर हम सामान्य उद्देश्य लिख देंगे। क्यों? क्योंकि जो हमारे जनरल ऑब्जेक्टिव होते हैं, सामान्य उद्देश्य होते हैं, वो हमारे पर्टिकुलर सब्जेक्ट के होते हैं, जबकि हमारे जो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव होते हैं वो हमारे उस टॉपिक के होते हैं जो हम डिलीवर करने वाले हैं या जिसका हम Lesson Plan बना रहे हैं। तो देखते हैं आज की हमारी जो कविता है कठपुतली, उसको पढ़ाने का हमारा क्या उद्देश्य है। तो सबसे पहले है विद्यार्थियों को कवि भवानी प्रसाद मिश्र द्वारा रचित कविता कठपुतली का अध्ययन कराते हुए स्वतंत्रता को साकार बनाने में आने वाली चुनौतियों का ज्ञान कराना। कठपुतली कविता के माध्यम से कवि भवानी प्रसाद मिश्र ने बहुत ही सुंदर तरीके से स्वतंत्रता का जो इच्छा है कठपुतलियों की, उसको बहुत ही अच्छे से जाहिर किया है। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट उद्देश्य है विद्यार्थियों को कठपुतली के बारे में बताना। थर्ड उद्देश्य, विद्यार्थियों को फैसला लेने का सही तरीका बताना। फोर्थ, विद्यार्थियों को जीवन के सकारात्मक दृष्टिकोण से अवगत कराना।
सो, ये हमारे कुछ तीन चार बिंदुएं थी विशिष्ट उद्देश्य की। इसके बाद हम नेक्स्ट मेन हेडिंग हम देंगे शिक्षण सहायक सामग्री यानी कि टीएलएम। हम इस टॉपिक को पढ़ाने के लिए कौन-कौन से मटेरियल का यूज़ करेंगे उसको हम बोलते हैं शिक्षण सहायक सामग्री। तो इसमें मैंने लिया है श्यामपट्ट यानी कि black board. To be honest मैं इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट रही हूँ स्कूल में, तो जब मैंने हिंदी मीडियम डाइट में ऑप्ट किया था तो हिंदी के कुछ टर्म्स थे जो मुझे बड़े ही अटपटे से लगते थे और उन्हीं एक दो टर्म्स में से एक था श्यामपट्ट। मुझे बड़ा ऑकवर्ड लगा था कि ब्लैक बोर्ड को श्यामपट्ट बोलते हैं, बट धीरे धीरे इतने सारे लेसन प्लान्स बनाए कि अब तो आदत हो गई है। ओके, then next है चॉक डस्टर। ये हमारे बेसिक कॉमन चीज़ें होती हैं जो हम हर क्लास में यूज़ करते हैं, बट स्पेसिफिक जो हम इस टॉपिक को पढ़ाने के लिए मटेरियल यूज़ करेंगे वो है कठपुतली या पीपीटी। मैंने ये lesson plan ऑनलाइन एसईपी को ध्यान में रख के बनाया है क्योंकि हमारी ऑनलाइन एसईपी हुई है जिसमें हमें कंप्यूटर में आईसीटी टूल्स का प्रयोग करके बच्चों को पढ़ाना होता था, तो उसी को ध्यान में रख के मैंने पीपीटी यूज़ की है। बट इन केस फ्यूचर में कोविड ख़त्म होता है तो आप इस पीपीटी की जगह चार्ट स्लाइड्स या फिर फ्लैश कार्ड्स भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट हेडिंग की तरफ जो हमारा है शिक्षण विधि। किसी भी टॉपिक को पढ़ाने के लिए आप कौन सी स्ट्रैटेजी यूज़ कर रहे हैं, कौन सा मेथड यूज़ कर रहे हैं, कौन सी विधि का प्रयोग कर रहे हैं, वो कहलाता है शिक्षण विधि या फिर टीचिंग मेथड। मैं साथ के साथ इंग्लिश में इसलिए बता देती हूँ ताकि आपको इंग्लिश Lesson Plan बनाने की भी बेसिक नॉलेज हो जाए कि आप same lesson plan same topic को इंग्लिश में कैसे बना सकते हो। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ व्याख्या विधि, प्रदर्शन विधि और प्रश्नोत्तर विधि। ठीक है, इसके बाद हम नेक्स्ट हेडिंग देंगे पूर्व ज्ञान। बच्चों को कोई भी नई चीज़ पढ़ाने से पहले उस बा-, उसके बारे में उसको पहले से कुछ बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, तभी बच्चा उसको अच्छे से कैच कर पाए। तो इसको हम हिंदी में हेडिंग देते हैं पूर्व ज्ञान और इंग्लिश में बोलते हैं प्रीवियस नॉलेज। तो यहाँ पे मैंने लिखा है कि विद्यार्थियों को मेले, झूले, कठपुतली आदि का सामान्य ज्ञान होगा। हम ऐसा एक्सपेक्ट कर रहे हैं, श्योरिटी नहीं है, बट हम ऐसा एक्सपेक्ट करें कि क्लास सेवेंथ का बच्चा है तो वो मेले में भी गया होगा, उसने झूले भी झूला होगा और हो सकता है उसने कठपुतली भी देखी हो। अगर वास्तविकता रियल में नहीं देखी होगी तो टीवी पे उसने ज़रूर देखी होगी, क्योंकि टीवी पे बहुत सारे इस तरीके के कार्यक्रम को आयोजित किया जाता है। उसके बाद हमें कैसे पता चलेगा कि बच्चों को नॉलेज है? कौन सी नॉलेज? प्रीवियस नॉलेज, पूर्व ज्ञान। तो हम नेक्स्ट हेडिंग देंगे पूर्व ज्ञान परीक्षण, जिसमें हम बच्चों की प्रीवियस नॉलेज को टेस्ट करते हैं। कैसे टेस्ट करते हैं? आप कुछ क्वेश्चंस पूछ सकते हैं या फिर आप बच्चों को कठपुतली दिखा सकते हो कि बच्चों बताओ ये क्या है, क्या आपने कभी ये देखी है, क्या ये बात भी करती है, इस तरीके से आप कर सकते हो। या फिर आप बच्चों से फ्लैश कार्ड्स बनवा सकते हो, या फिर आप उनसे उनका आ, लाइफ एक्सपीरियंस पूछ सकते हो कि कभी आप मेले में गए हो, आपने वहाँ पे क्या क्या देखा, या फिर आप उनसे पूछ सकते हो कि यदि आप कठपुतली को डॉल के साथ कनेक्ट कर सकते हो, बच्चों का जैसे स्पाइडरमैन वगैरह, मतलब इस तरीके के जो पपेट होते हैं, डॉल होते हैं, वो भी क्या एक तरीके की कठपुतली है, तो आप उससे कनेक्ट कर सकते हो कि यदि आपकी डॉल आपसे बात करती तो वो आपसे क्या बात करती। तो इस तरीके के क्वेश्चंस आप ले सकते हो। बट देखते हैं मैंने यहाँ पे क्या क्वेश्चंस लिए हैं। तो पूर्व ज्ञान परीक्षण के लिए आपको इस तरीके से एक पूरी टेबल बनानी होती है, जिस टेबल को आप डिवाइड करेंगे तीन पार्ट में। तो आपका फर्स्ट पार्ट होता है क्रम संख्या का, देन होता है छात्र अध्यापिका क्रिया, जिसमें जो छात्र अध्यापिका है, प्यूपिल टीचर है, उसकी एक्टिविटी उसने क्या किया वो लिखेंगे। देन छात्र क्रिया या फिर संभावित उत्तर, इंग्लिश में इसको हम बोलेंगे एक्सपेक्टेड आंसर्स। तो यहाँ पे ज़्यादातर हम लोग क्वेश्चनिंग मेथड यूज़ करते हैं। तो तीन क्वेश्चंस पूछते हैं, पहले दो का ऐसे होने चाहिए जिनका बच्चा इजीली आंसर कर पाए, और तीसरा ऐसा होना चाहिए जो बच्चे के लिए प्रॉब्लमेटिक हो, क्योंकि उसी प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन को आपको कनेक्ट करना है उद्देश्य कथन से, यानी कि अनाउंसमेंट ऑफ द टॉपिक से। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों आप कभी मेले में गए हो? बच्चे बोलेंगे हाँ मैम। देन सेकंड, आपने मेले में क्या क्या देखा? बच्चे आंसर करेंगे सर्कस, खिलौने, कठपुतली etcetera etcetera. Then third question, आप बता सकते हो कि कठपुतली क्या होती है? तो हो सकता है बच्चों को पता हो और हो सकता है बच्चों को ना भी पता हो। तो ये हमारा प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन हो जाएगा, जिसको कनेक्ट करेंगे हम हमारे अनाउंसमेंट ऑफ द टॉपिक यानी कि उद्देश्य कथन से। अब आप बच्चों को बताएंगे कि बच्चों आज हम भवानी प्रसाद मिश्र द्वारा रचित कविता पाठ चार कठपुतली नामक कविता पढ़ेंगे। इससे पहले आप नहीं बताएंगे कि आज आप क्या पढ़ाने वाले हो, क्योंकि अगर आप बता दोगे तो बच्चों की क्यूरियोसिटी ख़त्म हो जाएगी, फिर वो आपकी क्लास में इंटरेस्ट नहीं लेंगे। तो इसीलिए छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं जिनको आपको ध्यान रखना है, वरना आपकी ऑब्जर्वर आपके मार्क्स कट कर लेगी। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। उद्देश्य कथन टॉपिक की अनाउंसमेंट कर दी है। अब हम हमारी क्लास स्टार्ट करेंगे और बच्चों को पढ़ाएंगे। तो उसको हम हेडिंग देते हैं प्रस्तुतिकरण, प्रेजेंटेशन। अगेन आप इसमें टेबल बनाएंगे इस तरीके से, जिसमें चार कॉलम्स होते हैं। पहला क्रम संख्या, दूसरा शिक्षण बिंदु, देन कक्षा कक्ष क्रियाकलाप। इसी कक्षा कक्ष क्रियाकलाप में आप छात्र अध्यापिका क्रिया, छात्र क्रिया, ब्लैक बोर्ड वर्क इसी में इंक्लूड कर देंगे। बट अगर आप वो वाली फाइल यूज़ कर रहे हो जिसमें एक साइड प्लेन है एक साइड लाइन है, तो आप प्लेन वाली साइड पर black board work and TLM work कर सकते हो।
ये हमने एक ही कॉलम में इसलिए कंबाइन कर दिया ताकि क्लीन काम हो, ज़्यादा हौच पौच ना हो, वरना अगर हम छात्र क्रिया का अलग कॉलम बनाएंगे, प्यूपिल टीचर एक्टिविटी का अलग बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा हौच पौच हो जाएगा और फिर आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो इसीलिए हम उसको एक ही कॉलम में कर देते हैं। लास्ट कॉलम हमारा होता है मूल्यांकन का, यानी कि इवैल्यूएशन का। बढ़ते हैं आगे। Lesson plan का क्या फॉर्मेट है बेसिकली आपको अब तक आइडिया हो गया होगा, बट जो फ्रेशर्स हैं, जो न्यू हैं, उनके लिए मैं अलग से वीडियो प्रोवाइड करा दूंगी, ठीक है। सो हमारा फर्स्ट पॉइंट है आदर्श वाचन। आदर्श वाचन यानी कि जब टीचर कविता को रीड करती है, ठीक है। तो छात्र अध्यापिका क्रिया में हम लिखेंगे उचित लय, यति, गति एवं भावानुसार कविता का सस्वर वाचन कर आदर्श प्रस्तुत करेंगी तथा छात्रों से भी उसका अनुकरण यानी कि उनके साथ साथ पीछे पीछे बोलने को कहेंगी। अनुकरण मतलब रिपीट करना। छात्र क्रिया में हम लिखेंगे विद्यार्थी छात्र अध्यापिका द्वारा किए जा रहे आदर्श वाचन को मनोयोगपूर्ण सुनेंगे तथा साथ साथ वाचन करेंगे। इवैल्यूएशन क्वेश्चन हमारा होगा कठपुतली नामक कविता के रचयिता यानी कवि का क्या नाम है। Then next teaching point, teaching point number second, आप जब भी कोई टीचिंग पॉइंट या एक पॉइंट फिनिश कर रहे हो तो उसके बाद आप उस पॉइंट से संबंधित बच्चों से कुछ क्वेश्चन पूछें ताकि आपको आइडिया हो जाए कि वो जो पॉइंट आपने पढ़ाया वो बच्चों को समझ में आया। अगर बच्चों को समझ में नहीं आया और आप आगे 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 पढ़ाते जाओगे और लास्ट में आपको पता चला कि आपने जो पढ़ाया वो बच्चों के सर के ऊपर से गया, तो आपका पढ़ाना वहाँ पर विफल हो गया, ठीक है। वह राइम बन गई। <laughs> Okay, so next teaching point number two हमारा है कविता की व्याख्या। अब आपने कविता की रीड करवा दी, बच्चों ने भी उसको रीड कर लिया, तो कोशिश करें कि आप क्लास में एटलीस्ट टू टाइम्स उसको रीड करवाएं, ठीक है। उसके बाद कविता की व्याख्या हम हेडिंग देंगे। छात्र अध्यापिका क्रिया, कविता से कविता के पहले पहरे का पहले पहरे का सारांश छात्रों को बताती हैं। अब आपने रीड कर लिया, जो टीचर है, प्यूपिल टीचर है, वो एक एक पैराग्राफ का अर्थ बच्चों को बताएगी, व्याख्या करेंगी। तो पहला आप ऐसे डॉट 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 करके यहाँ पे टीचिंग पॉइंट में आप ऐसे लिख सकते हो छात्र कविता का। तो कविता के माध्यम से कवि बताते हैं कि कठपुतली गुस्से में बहुत ज़्यादा उबली उबली हुई उबली होती है और कहती है, ये जो मुझे धागों से जकड़ा हुआ है, धागों में कैद किया हुआ है, इन्हें तोड़ दो और मुझे मेरे पैरों पर छोड़ दो और मुझे आज़ाद कर दो। तो इवैल्यूएशन क्वेश्चन मूल्यांकन के लिए आप पूछ सकते हैं कि कठपुतली गुस्से में क्यों थी। स्टूडेंट्स एक्टिविटी यानी कि छात्र क्रिया, विद्यार्थी छात्र अध्यापिका को ध्यानपूर्वक सुनेंगे।
Then third third teaching point है नेक्स्ट पैराग्राफ जिसकी प्यूपल टीचर व्याख्या करेंगी। ये बात सुनकर और वो कठपुतलियाँ बोली कि हाँ हाँ ये जो धागे हैं इन्हें तोड़ दो और मुझे आज़ाद कर दो, क्योंकि बहुत दिन हो गए हैं हमने अपने मन की इच्छा पूरी नहीं की। छात्र क्रिया, विद्यार्थी छात्र अध्यापक को ध्यानपूर्वक सुनेंगे तथा पूछे गए प्रश्नों का उत्तर करेंगे। पूछे गए प्रश्न कौन से? मूल्यांकन प्रश्न। तो हमारा इस टीचिंग पॉइंट का मूल्यांकन प्रश्न होगा, कठपुतली की बात सुनकर दूसरी कठपुतलियाँ क्या बोली? Then fourth teaching point, next paragraph. इन पंक्तियों में कवि कविता के माध्यम से बताते हैं कि पहली कठपुतली सोचने लगी है कि यह कैसी इच्छा मेरे मन में जागी, अर्थात मैं खुद अपनी स्वतंत्रता की जिम्मेदारी तो ले सकती हूँ, ये मेरा निर्णय है, किंतु अन्य सभी कठपुतलियों की मैं जिम्मेदारी नहीं ले सकती, इसलिए मुझे अच्छे से सोचना समझना चाहिए, फिर कोई निर्णय लेना चाहिए। छात्र क्रिया, सभी छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे तथा पूछे गए प्रश्नों का उत्तर करेंगे। देन हमारा नेक्स्ट मूल्यांकन प्रश्न है, हमें कोई भी निर्णय किस प्रकार लेना चाहिए? तो कोई भी निर्णय लेने से पहले हमें उस पर अच्छे से विचार विमर्श करना चाहिए, उसका पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों साइड हमें देखनी चाहिए। तो यहाँ पे हमारा जो प्रेजेंटेशन वाला जो टेबल था, कॉलम था, वो फिनिश होता है। इसके बाद इसमें आप कठिन शब्दों को ऐड कर सकते हैं, इट्स अप टू यू, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट हेडिंग देंगे पुनरावृत्ति, जिसमें आप बच्चों से कुछ क्वेश्चंस या कुछ एक्टिविटी आप करवा सकते हैं टॉपिक से रिलेटेड, ताकि आपने जो पढ़ाया वो एक बार रिकैप्चुलेट हो जाए। तो ज़्यादातर हम क्वेश्चंस बच्चों से पूछते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, कविता के रचयिता का क्या नाम है? क्वेश्चन टू, मन के छंद का क्या अर्थ है? क्वेश्चन थ्री, कविता के माध्यम से कठपुतली क्या कहना चाहती थी? तो ये कुछ क्वेश्चंस थे इस कविता के आधार पे। तो अगर आप इन क्वेश्चंस को बच्चों से पूछेंगे तो पूरी कविता एक बार फिर से बच्चों के जहन में रिपीट हो जाएगी। तो नेक्स्ट हेडिंग हम देते हैं अधिगम विस्तार, जिसको हम हिंदी में इंग्लिश में बोलते हैं होमवर्क या फिर लर्निंग एक्सटेंशन। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, अपने बड़ों की सहायता से कपड़े की एक कठपुतली बनाने का प्रयास करें। तो यहाँ पे क्योंकि हमने ये होमवर्क दिया है तो इस होमवर्क को देके हमने हिंदी को वर्क एजुकेशन के साथ भी कनेक्ट कर दिया, क्योंकि हमें वर्क एजुकेशन जो हमारा सब्जेक्ट है उसमें हमें आ, वेस्ट मटेरियल से या फिर इस तरीके का कुछ प्रोडक्टिव हमें बनाने के लिए सिखाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने उसको कनेक्ट किया तो हम बोल सकते हैं कि ये जो हमारा Lesson Plan है ये एक इंटीग्रेटेड Lesson Plan है। देन क्वेश्चन थ्री, कविता का सारांश अपने शब्दों में लिखो। अब बच्चे ने कविता पढ़ ली, कविता का अर्थ भी समझ लिया, अब बच्चे ने क्या समझा? बच्चा जब उसको अपनी भाषा में, शब्दों में पन्ने पर उतारेगा तो उससे उसके लिखने की जो स्किल है वो डेवलप होगी। तो इस तरीके से एक टीचर को होमवर्क देते समय भी बहुत सोचना विचारना पड़ता है, जिसमें बच्चे का पॉजिटिव साइड हो, बच्चा क्रिएटिव हो, हमें ऐसा होमवर्क बच्चे को देना चाहिए। तो ये कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स थे जो मैं आपको साथ के साथ बता देती हूँ, जिन्हें एज अ टीचर आपको ध्यान रखना चाहिए। तो ये था आज का lesson plan and I hope lesson plan आपको पसंद आया होगा। बाकी के लेसन प्लान्स को भी ज़रूर देखें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल को सपोर्ट करें। थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।